जय हिंद दोस्तों, आज लेकर के आ गया हूँ एक और न्यू सब्जेक्ट आप लोग के लिए जो कि है Structure Analysis. तो Structure Analysis आज हम पढ़ने वाले हैं। देखिए Structure Analysis की अगर हम बात करें तो ये जो सब्जेक्ट होता है हमारा वो फाइव टू टेन मार्क्स का वेटेज अपना रखता है, अलग अलग एग्जाम्स में देखा गया है। साथ में अगर हम बात करें तो सबसे ईजी सब्जेक्ट अगर कोई है तो वो Structure Analysis है। पहले हमने सोम करा था, सोम के बाद हम Structure Analysis कर रहे हैं, then हम लोग अपना आरसीसी करेंगे, फिर उसके बाद हम अपना स्टील कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा थोड़ा सा प्रोसीजर रहेगा। इसमें सिलेबस पे एक बार नज़र डाल लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं अपनी। तो यहाँ पे देखिए डिटर्मिनेसी एंड इनडिटर्मिनेसी हम पढ़ेंगे, ट्रस पढ़ेंगे, आर्चेज पढ़ेंगे, आईएलडी एंड रोलिंग लोड पढ़ेंगे हम, आईएलडी इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम होता है हमारे पास। उसके बाद हम फ्रेम्स देखने वाले हैं, साथ में हम मेथड ऑफ Structure Analysis भी पढ़ेंगे। हमारे पास मेथड ऑफ Structure Analysis की बात करें तो दो तरीके के मेथड होते हैं हमारे पास, फोर्स मेथड और डिस्प्लेसमेंट मेथड। बस आपको करना क्या है, अपना दिमाग नहीं लगाना है, आराम से शांति के साथ जिस प्रोसेस के साथ मैं आप लोग को स्ट्रक्चर पढ़ाऊँगा बस उसको आपको फॉलो करना है। सारी चीज़ें आप लोग को क्लियर होती चली जाएंगी, एक सिंगल डाउट भी नहीं रहेगा। अगर आप लोगों को वही जैसे मैं बोल रहा हूँ बस वैसे आप फॉलो करना, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को आर्चेज के साथ जो है वो सस्पेंशन ब्रिज भी आ जाएगा, तो उसके लिए आप परेशान मत होना, कोई भी सिंगल टॉपिक भी नहीं छोड़ेंगे हम, ठीक है। सारी चीज़ें हम डिस्कस करके चलेंगे अपनी। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम देख लेते हैं Structure Analysis. तो दो वर्डों से मिलकर के बना हुआ है हमारा Structure Analysis. सबसे पहले हमारे पास स्ट्रक्चर है, then उसके बाद एनालिसिस। तो दोनों वर्ड्स का मतलब हम समझते हैं। सबसे पहले सर स्ट्रक्चर क्या होता है, then analysis क्या होता है। तो देखिए Structure Analysis में अगर हम बात करें स्ट्रक्चर वर्ड की, तो कोई भी आपके पास स्ट्रक्चर हो, आप अगर कभी दिल्ली, मुंबई या फिर अगर बड़ी सिटी में रहते हो या फिर आप वहाँ पे गए हो तो आपने देखा होगा वहाँ पे मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग होती हैं। मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग मतलब वहाँ पे आपने देखा होगा कुछ इस तरीके की बिल्डिंग्स वहाँ पे होती हैं, जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती हैं आप लोग की, जिनको हम फ्रेम बेस्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं। जिनको हम क्या बोलते हैं, फ्रेम बेस्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं, सही है। तो यहाँ पे अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर क्या होता है, मेंबर प्लस के जॉइंट से मिलकर के बना हुआ होता है, या फिर हम ये बोलें कि कनेक्शन से मिलकर के बना हुआ होता है। कोई भी जो स्ट्रक्चर होगी वो मेंबर और जॉइंट से मिलकर के बनी होगी। जैसे कि अभी मैंने अगर ये स्ट्रक्चर बनाई, सपोज ये कोई मैंने स्ट्रक्चर बनाई, तो इसमें अगर आप देखोगे तो ये हमारे पास वन मेंबर हो गया, टू हो गया, ये थ्री मेंबर हो गया। साथ में यहाँ पे क्या इन पे कुछ कनेक्शंस भी हमने दिए हुए हैं, तो इनको कनेक्शंस या फिर हम क्या बोलते हैं, जॉइंट बोलते हैं। तो थ्री मेंबर और फोर जॉइंट यहाँ पे हैं हमारे पास, तो इनको मिला करके जो हमारी बनी है कोई भी क्या बनी, स्ट्रक्चर बनी है। अब मेंबर की हम बात करें तो स्ट्रक्चर में कौन कौन से मेंबर हो सकते हैं, तो बीम हो सकता है, कॉलम हो सकता है, टाई मेंबर हो सकता है, स्ट्रक्ट हो सक-, हो सकता है। ये सब के सब मेंबर आप लोग के हो सकते हैं। और भी मेंबर हो सकते हैं जैसे कि ब्रेस्ट वगैरह हो सकती है, तो वो मैंने सिर्फ मेजर मेजर यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद अगर हम बात करें जॉइंट की, तो जॉइंट में आप लोग का पिन जॉइंट हो सकता है, पिन जॉइंट या हिंज जॉइंट जिसको हम बोलते हैं, रिजिड जॉइंट आप लोग का हो सकता है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो सपोर्ट आप लोग की हो सकती है। ये सारी चीज़ें आप लोग को क्या प्रोवाइड कराती हैं, वहाँ पे कनेक्शन या सपोर्ट वहाँ पे, अ, जॉइंट प्रोवाइड कराती हैं।
तो इन सबको मिलाकर के क्या बनती है, हमारी स्ट्रक्चर बनती है। अब अगर हम बात करें एनालिसिस की, तो देखिए एनालिसिस की अगर हम बात करें तो एनालिसिस का मतलब क्या होता है, क्योंकि सब्जेक्ट का नाम ही Structure Analysis है, तो अगर Structure Analysis है तो स्ट्रक्चर का मतलब तो हमको पता चल गया। अब इस पर एनालिसिस क्या करना है, तो देखिए एनालिसिस का मतलब होता है to find the unknown forces, moment, reaction so that structure can be design. अब देखिए आपको मालूम होगा, अगर मान लीजिए कि हमारे पास क्या है, कोई भी स्ट्रक्चर है, अब हमको लोड उस पर मालूम है कि हमारे पास लोड उस पर आने वाला है, सपोज 200 किलो न्यूटन लोड आने वाला है, तो स्ट्रक्चर पे हमको मालूम है कि इतना लोड हमारा आने वाला है, तो हम उस स्ट्रक्चर की हम रिएक्शन निकालेंगे, अननोन फोर्सेज निकालेंगे, मोमेंट निकालेंगे कि क्या जो रजिस्टिंग मोमेंट है या जो रिएक्शंस हैं वो इतनी कैपेबल हैं कि नहीं जो लोड आने वाला है स्ट्रक्चर पे उसको बियर कर सकें। अगर हमारी स्ट्रक्चर जो लोड आने वाले हैं स्ट्रक्चर पर, अगर उसको बियर नहीं कर सकती है, उसको सहन नहीं कर सकती है, तो हमारी स्ट्रक्चर फेल हो जाएगी, है कि नहीं। तो हमारा मेन मकसद जो रहेगा, जो स्ट्रक्चर पर अननोन फोर्सेज हैं, मोमेंट्स हैं, रिएक्शन है, उनको फाइंड आउट करना, ताकि हम अपनी स्ट्रक्चर को आसानी से आरसीसी में जा कर के डिज़ाइन कर सकें, स्टील में जा कर के, स्टील सब्जेक्ट जब हम पढ़ेंगे तो उसमें जा कर के हम डिज़ाइन कर सकें। इससे पहले सब्जेक्ट में हमने सोम में देखा था जो हमारे डिफॉर्मेबल मटेरियल होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमने जाना था। तो ये सारी चीज़ें हमने मटेरियल्स की जान ली थी, प्रॉपर्टीज़ कैसे स्ट्रेस आती हैं। अब हम कैलकुलेट करेंगे उनमें रिएक्शन जो लोड की वजह से आने वाली हैं, फिर उसके बाद हमको पता चल जाएगा कि कितना हमारा जो स्ट्रक्चर है वो कैपेबल है लोड को रजिस्ट करने के लिए। फिर उसी चीज़ का हम फ़ायदा उठाएंगे और अपना आरसीसी में जा कर के अपनी स्ट्रक्चर को वहाँ पर डिज़ाइन करेंगे, है कि नहीं। तो ये थोड़ा सा हमारा प्रोसेस होने वाला है। तो सपोज हमारे पास क्या है, कोई भी एक स्ट्रक्चर है, सपोज ये कोई हमारे पास बीम था, इसके ऊपर हमारा यूडीएल लोड लगा हुआ था। अब यूडीएल लोड जब लगा हुआ था तो ये किसी के ऊपर तो रखा हुआ होगा ना, ये बीम है, तो यहाँ पे मान लो ये कॉलम के ऊपर रखा हुआ था, किसके ऊपर रखा हुआ था, कॉलम्स के ऊपर रखा हुआ था। तो जब मैं इसको बीम को कॉलम से अलग करूँगा तो हमको मालूम है ये बीम जो है इसके ऊपर एक लोड लगा रहा होगा, है कि नहीं। बीम जो है, ये जो बीम है ये कॉलम के ऊपर एक लोड लगा रहा होगा, बदले में ये कॉलम क्या कर रहे होंगे, तो कॉलम जो है बीम पे एक रिएक्शन लगा रहे होंगे। बीम क्या है, बीम पे एक रिएक्शन लगा रहे होंगे। तो इस तरीके से क्या होगा, हमारा कोई भी वहाँ पे लोड डिस्ट्रीब्यूशन होगा किसी भी स्ट्रक्चर के अंदर। तो हम जब आगे चलेंगे तो मैं आप लोग को फ्री बॉडी डायग्राम भी बताऊंगा। तो फ्री बॉडी डायग्राम से आप लोग को मालूम पड़ेगा कि किस तरीके से एक्शन के बदले में रिएक्शन अप्लाई होती है और हमारी उस रिएक्शन की वजह से ही हमारा क्या है, लोड डिस्ट्रीब्यूट होता चला जाता है। तो वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। यहाँ पे देखिए कुछ और पॉइंट मैंने लिखे हुए हैं।
Find out the reaction load is known, क्योंकि हमको फाइंड आउट करनी है रिएक्शन और लोड हमको पता होता है। जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि स्ट्रक्चर के ऊपर कितना लोड आने वाला है, उसके बदले में हम रिएक्शन तो अपनी फाइंड आउट कर ही सकते हैं। साथ में now draw S F D and B M D and know maximum bending moment and shear force. और हम सोम के अंदर अपना पढ़ चुके हैं, सोम के अंदर क्या होता था, कोई भी हमारे पास बीम होता था, फ्रेम होता था, तो उस केस में हम अपना एस एफ डी और बी एम डी ड्रॉ कर लेते थे। और एस एफ डी और बी एम डी से हम ये पता कर लेते थे कि हमारा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ होगा, मैक्सिमम शियर फोर्स कहाँ होगा, और वहाँ पे उसके बाद हम उसकी नेचर भी पता करते थे कि बेंडिंग मोमेंट पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा। अगर बेंडिंग मोमेंट पॉजिटिव है तो वहाँ पे सैगिंग नेचर आता था हमारा इस तरीके का, और अगर होगिंग है तो वहाँ पे हमारा कुछ इस तरीके का नेचर आता था। ये हम इसलिए पता करते थे वहाँ पे S F D and B M D बना करके, क्योंकि हमको मालूम है सपोज अगर हमारे पास एक कैंटिलीवर बीम है, अब इस कैंटिलीवर बीम के ऊपर यहाँ पे पॉइंट लोड आ रहा है, तो हमको मालूम है ये बीम कुछ इस तरीके से डिफ्लेक्ट करेगा, है कि नहीं, डिफ्लेक्ट करेगा, तो ऊपर टेंशन आ रही है नीचे कंप्रेशन, तो हमको S F D and B M D बना करके ये पता चल जाता था कहाँ पर यहाँ पर मैक्सिमम बेंडिंग आ रहा है और कहाँ पर वहाँ पे मैक्सिमम शेयर फोर्स आ रहा है। तो अगर सपोज हमको पता चल गया ऊपर यहाँ पर टेंशन आ रही है, तो हम अब हम इतना कर सकते हैं कि जो स्टील रेनफोर्समेंट है वो हम न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर प्रोवाइड कराएंगे। स्टील रेनफोर्समेंट क्या करेंगे, अपना न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर प्रोवाइड कराएंगे, ताकि जो हमारी टेंशन है वो कंक्रीट टेंशन में वीक होती है, तो ताकि वो जो रेनफोर्समेंट हमने प्रोवाइड कराई है वो उसको ईजिली कैरी कर सके और हमारी स्ट्रक्चर सेफ हो सके। इसलिए अब हम क्या करेंगे, वहाँ पे टेंशन जोन में अपनी स्टील रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कराएंगे। इसी तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अगर सपोज हमारे पास क्या है, कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है तो वो इस तरीके से डिफॉर्म होगा, तो इस तरीके से अगर डिफॉर्म होगा तो ऊपर हमको मालूम है क्या आएगा, ऊपर कंप्रेशन आएगा, नीचे टेंशन आएगा। तो सिंपली सपोर्टेड बीम में हम बॉटम में रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कराएंगे। तो ये हमारा वहाँ पे थोड़ा सा फ़ायदा हमको मिल जाता था। जैसे कि यहाँ पे मैंने बता भी रखा है कि सिंपली सपोर्टेड बीम है, ये न्यूट्रल एक्सिस है तो ऊपर कंप्रेशन नीचे टेंशन, और कैंटिलीवर बीम है तो ऊपर टेंशन और नीचे कंप्रेशन। तो हम क्या करेंगे, टेंशन में और टेंशन जोन में हम अपनी स्टील रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करा देंगे, ताकि जो हमारी कंक्रीट थी आ, या फिर स्ट्रक्चर थी आरसीसी की, वो हमारी वीक थी किसमें, जो सीसी की स्ट्रक्चर थी वो वीक थी टेंशन में, तो वहाँ पे स्टील रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कराएंगे और वो स्ट्रक्चर हमारी सेफ हो जाएगी, है कि नहीं। तो इस तरीके से हम उसको कर सकते हैं। अब देखिए Structure Analysis पढ़ते समय हम कुछ अपने अजम्पशंस लेकर के चलते हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट अजम्पशंस हैं, एक नज़र उन पर डाल लेते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट आता है हमारे पास, फर्स्ट पॉइंट जो कह रहा है कि each and every member must be in equilibrium. देखो भाई, अगर आपने कोई स्ट्रक्चर बनाई, सपोज आपने ये कोई स्ट्रक्चर बना दी, ठीक है, अब आप अगर आपने स्ट्रक्चर बना दी तो आप ये थोड़ी ना चाहोगे कि ये बीम जो है इधर उधर भाग सके या कॉलम इधर उधर भाग सके, ये थोड़ी ना आप चाहोगे। आप हमेशा यही कोशिश करोगे कि स्ट्रक्चर का जो भी मेंबर आपने बनाया है वो स्ट्रक्चर का मेंबर इक्विलिब्रियम में रह सके, वो स्टेबल रह सके, ठीक है, वो अनस्टेबल ना हो, ताकि लोड आए तो लोड के आने की वजह से कभी इधर भाग जाए तो कभी इधर भाग जाए, हम ऐसा कभी भी नहीं चाहेंगे, है कि नहीं। तो हमको मालूम है कि अगर मान लो कि कोई भी बॉडी है, अगर कोई भी बॉडी रेस्ट में है, सपोज कोई बॉडी थी और कोई बॉडी रेस्ट में है और इस पर एन नंबर ऑफ फोर्सेज लग रहे हैं, एन नंबर ऑफ फोर्सेज लग रहे हैं, एफ वन लग रहा है, एफ टू लग रहा है, एफ थ्री लग रहा है, और इधर से हमने इस पर मोमेंट भी लगा दिया, तो इतना सा फोर्स लगाने के बाद भी ये बॉडी क्या आप लोग की रेस्ट में ही रहनी चाहिए, ये बॉडी क्या है, रेस्ट में ही रहनी चाहिए। तो हम इसको क्या बोलेंगे कि ये बॉडी हमारी इक्विलिब्रियम में है। ये बॉडी हमारी कहाँ पर है, इक्विलिब्रियम में है, कहीं भी इस पर कोई भी इसमें किसी भी तरह की अनस्टेबिलिटी नहीं आनी चाहिए। तो इस चीज़ का हम अपना ध्यान रखेंगे कि हमारा कोई भी स्ट्रक्चर हो, कोई भी स्ट्रक्चर का मेंबर हो, वो हमेशा किस में रहना चाहिए, इक्विलिब्रियम में रहना चाहिए। इस चीज़ का हम स्पेशली ध्यान रखेंगे। और हमको मालूम है कि अगर हमको कोई भी मेंबर इक्विलिब्रियम में रखना है तो टू डी स्ट्रक्चर के लिए हमारे पास थ्री इक्वेशंस होती हैं और थ्री डी स्ट्रक्चर के लिए हमारे पास सिक्स इक्वेशंस होती हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर हमारे पास, अगर हम बात करें, सपोज ये हमारे पास कोई बीम है, ठीक है, ये मान लो कोई बीम है हमारे पास, तो अगर ये टू डी है, टू डी बीम है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो हम वहाँ पे हमारी तीन इक्वेशंस होती हैं जिनको हम इक्विलिब्रियम इक्वेशंस भी बोलते हैं। इन चीज़ को समझते चलना, एक एक चीज़ को लिंक करते चलना बस आप। तो पहला होता है हमारा summation of horizontal force zero, second होता है summation of vertical force zero, और तीसरा होता है moment about Z axis zero. मतलब अगर ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये हमारे पास वाई एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस में लगने वाले जितने भी फोर्स होंगे उन सबको जीरो कर देंगे, समेशन जीरो ले लेंगे। वाई एक्सिस में जितने भी फोर्स होंगे उन सबको जीरो ले लेंगे। लेकिन जेड एक्सिस तो ये होगी ना, जेड एक्सिस ये होगी जो बाहर की तरफ निकल करके आएगी। कहाँ की तरफ निकल करके आएगी, बाहर की तरफ, ठीक है। तो इस जेड एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट आएगा उसको भी हम क्या लेंगे, जीरो लेंगे। इस चीज़ को आपको समझना, बाहर कैसे निकल करके आएगा, तो जैसे मैंने सोम में भी आपको बताया था, सपोज ये अगर हमारे पास कोई व्हील है तो इस व्हील का एक्सेल होता है, एक्सेल जिसको हम धुरी बोलते हैं एक्सेल, तो वो एक्सेल आपने देखा होगा इसमें आर पार होता है इस तरीके से, होता है कि नहीं, एक्सेल इस तरीके से आर पार होता है इस व्हील में। तो इस व्हील में जो एक्सेल होता है उसके अबाउट, उसके वो जो होती है उसकी एक्सिस वो जेड एक्सिस होती है। तो जेड एक्सिस के अबाउट जो है वहाँ पे मोमेंट हमारा जीरो होना चाहिए। तो इन तीन इक्वेशंस हमारे पास होती हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम इक्वेशंस भी हम बोलते हैं, या फिर इनको हम बोलते हैं थ्री इक्वेशन, जो कि हमारे पास क्या होती हैं, स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन होती हैं, इक्वेशन ऑफ स्टैटिक्स भी हम इनको बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं इनको, इक्वेशन ऑफ स्टैटिक्स। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। अगर हम थ्री डी स्ट्रक्चर की बात करें तो थ्री डी स्ट्रक्चर में आप लोग का समेशन ऑफ जो हॉरिजॉन्टल फोर्स होगा वो भी जीरो, वर्टिकल फोर्स भी जीरो, और जेड एक्सिस के अबाउट जो फोर्स होंगे वो भी आप लोग के जीरो होंगे, ठीक है। तो ये तीनों फोर्सेस भी जीरो होंगे। साथ में अगर हम बात करें तो वहाँ पे मोमेंट भी एक्स एक्सिस के अबाउट, वाई एक्सिस के अबाउट और जेड एक्सिस के अबाउट, वो भी क्या होंगे आप लोग के जीरो होंगे। तो यहाँ पर टोटल आप लोग को कितनी इक्वेशन मिलती हैं, सिक्स इक्वेशन मिलती हैं।
इन सब इक्वेशंस को हम यूज़ करेंगे। मैं आप लोग को बोलूँगा कि टू डी में जो होती है हमारी इक्वेशन ऑफ स्टैटिक्स कितनी होती हैं, तो आप लोग बोलोगे थ्री होती हैं। थ्री डी में अगर हम पूछेंगे थ्री डी में कितनी होती हैं, तो आप लोग को मालूम होना चाहिए सिक्स इक्वेशन होती हैं। तो यहाँ पे आप लोग को मालूम है अगर थ्री डी है तो थ्री डी में ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। तो यहाँ पे तीनों एक्सिस के, के अलोंग हम क्या लेंगे, फोर्स भी अपना जीरो लेंगे तीनों एक्सिस के अलोंग, चाहे एक्स एक्सिस के अलोंग भी, वाई एक्सिस के अलोंग भी और जेड एक्सिस के अलोंग भी। साथ में क्या है, जो भी मूवमेंट आ रहा होगा एक्स एक्सिस के अलोंग उसको भी समेशन जीरो लेंगे, वाई एक्सिस के अलोंग जो भी मूवमेंट आ रहा होगा उसको भी हम जीरो लेंगे और जेड एक्सिस के अलोंग जो भी मूवमेंट आ रहा होगा उनको भी हम जीरो लेंगे। क्लियर। चलिए नेक्स्ट हमारा अभी ये फर्स्ट ईयर जंक्शन चल रहा था जो मैंने आप लोग को बताया कि कोई भी बॉडी हमारी इक्विलिब्रियम में होनी चाहिए तो उसके लिए कितनी कितनी इक्वेशन होती हैं। टू डी में थ्री इक्वेशन होती हैं और थ्री डी में सिक्स इक्वेशन होती हैं, जिनको हम इक्वेशन ऑफ स्टैटिक्स भी बोलते हैं। ठीक है, तो दो अजम्पशन हो गए हमारे, थर्ड अजम सॉरी एक अजम्पशन हो गया, थर्ड अजम्पशन आता है हमारे पास, there should be no, there should not be any rigid body movement that is mechanism. यानी कि हमारा क्या है कि अगर बीम है, ठीक है, अगर बीम है या कोई भी हो सकता है फ्रेम हो, उसमें हमारा क्या है, ऐसा नहीं कि पूरी की पूरी बॉडी कहीं पे मूव कर जाए। ध्यान से देखना, ये मूवमेंट लिखा हुआ है ना कि मूवमेंट लिखा हुआ है, ठीक है। <clears throat> उसको घुमाना नहीं है, यहाँ पे मूवमेंट की बात कर रहा है। ऐसा ना हो कि अगर इधर भी हमने रोलर सपोर्ट दे दी और इधर भी हमने रोलर सपोर्ट दे दी और बॉडी पे इस तरीके से कोई इंक्लाइन हमने फोर्स लगाया तो ये पूरी की पूरी बॉडी क्या है आगे भाग जाएगी। और मैंने आप लोगों को बोला था स्ट्रक्चर का हर एक पार्ट इक्विलिब्रियम में होना चाहिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई भी रिजिड पार्ट जो है, रिजिड बॉडी जो है उसका मूवमेंट हो। तो ये हमको अपना Structure Analysis में ध्यान रखना है और इसको हम क्या बोलते हैं, मैकेनिज्म बोलते हैं। तो किसी भी तरीके का वहाँ पे मैकेनिज्म ना हो। साथ में अगर हम बात करें तो the structure must be fulfil और सर्व ऑल द पर्पज़. और जो हमारी स्ट्रक्चर है जिस भी पर्पज़ के लिए हमने बनाई है, जिस भी जो हमारा मेन ऑब्जेक्ट है उस स्ट्रक्चर को बनाने का, वो हमारा फुलफिल होना चाहिए। अगर हमारा उद्देश्य है, हमने स्ट्रक्चर बनाई है कि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, कुछ भी उद्देश्य हमारा हो सकता है उस स्ट्रक्चर को बनाने का। क्या हो सकता है कि हमने एक बिल्डिंग बना दी और हमने डिसाइड करा कि उसमें 200 पर्सन रह सकते हैं या 300 पर्सन रह सकते हैं, तो उसका हमने एक अपना ऑब्जेक्ट रखा कि 300 पर्सन रह सकते हैं। तो ऐसा नहीं कि वहाँ पे 350 आगे, 400, 500 आगे तो फेल कर जाए, तो उतना हमको लेकर के चलना होता है, ठीक है। तो जो भी हमारा उद्देश्य है उस स्ट्रक्चर को बनाने का फुलफिल का वो हमारा होना चाहिए। तो ये तीन अजम्पशंस मेनली हम अपने Structure Analysis को पढ़ते समय अपने दिमाग में रखते हैं। अब देखिए Structure Analysis पढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने मैकेनिक्स नहीं पढ़ रखी है तो भी कोई दिक्कत बात, बात नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ थोड़ा सा आप लोगों के साथ मैकेनिक्स का जो है थोड़ा सा बेसिक पोर्शन आप लोग के साथ स्टार्ट करूँगा, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि हम जो भी सब्जेक्ट अपना स्टार्ट करते हैं वो बेसिक से स्टार्ट करते हैं और एडवांस तक अपना जाते हैं, है कि नहीं। तो यहाँ पे भी हम अपना बेसिक से स्टार्ट करेंगे। बेसिक से सबसे पहले हम देखेंगे सपोर्ट्स अपनी और रिएक्शंस को देखेंगे। उसके बाद हम अपनी फ्री बॉडी डायग्राम को डिस्कस करेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम।
उसके बाद हम लोडिंग अपना डेली लाइफ में, यानी कि हमको ये तो पता होता है पॉइंट लोड है, ये यूडीएल है, ये यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है, लेकिन इन लोड को हम अपनी डेली लाइफ में कहाँ पर देखते हैं, तो उसको हम अपनी डेली लाइफ से भी कहीं ना कहीं रिलेट करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले जैसे कि बताया कि सपोर्ट और रिएक्शन देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले सपोर्ट और रिएक्शन की बात करते हैं। ये देखिए हमारे पास क्या है, सबसे पहले आता है हमारे पास फिक्स्ड सपोर्ट। किसकी बात करते हैं, फिक्स्ड सपोर्ट की। तो देखिए हम जो फिक्स्ड सपोर्ट अपनी बुक में देखते हैं वो कुछ इस तरीके की होती है। हमारे पास बीम है, इसका एक एंड लिया हमने और उसको इस तरीके से फिक्स कर दिया। अब हमको मालूम है, देखिए ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखनी है, मैं आप लोग को पहले ही बता देता हूँ, जहाँ पे हमारा रजिस्टेंस मिलेगा, जहाँ पर हमारा रजिस्टेंस मिलेगा वहाँ पे हमारी रिएक्शन आएगी, वहाँ पे क्या आएगी, रिएक्शन। और जहाँ पे रिएक्शन आएगी वहाँ पे किसी भी तरीके का मूवमेंट नहीं होगा, या हम ये बोल सकते हैं कि डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, वहाँ पे कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान से समझ लेना। जहाँ पर हमको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा वहाँ पे हमारी रिएक्शन आएगी, और जहाँ पर हमारी रिएक्शन आएगी वहाँ पे किसी भी तरीके का मूवमेंट नहीं होगा, वहाँ पे कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। जैसे कि अभी हमारे पास है, सपोज ये हमारे पास क्या है, फिक्स्ड सपोर्ट है, तो इस पर आप कोई लोड लगाओगे तो ये नीचे नहीं आ सकती, क्योंकि नीचे से हमारे पास वर्टिकल रिएक्शन मिल रही है। तो वर्टिकल रिएक्शन मिल रही है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे हमारे पास जैसे ही लोड आया, एक्शन आया, तो उसकी वजह से रेजिस्टेंस आया, और रेजिस्टेंस किस डायरेक्शन में आया, वर्टिकल डायरेक्शन। तो वर्टिकल डायरेक्शन में जो हमको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, इसकी वजह से वर्टिकल रिएक्शन आएगी, और ये वर्टिकल रिएक्शन क्या है, इस बीम को नीचे नहीं आने देगी। अगर नीचे नहीं आने देगी तो इसमें कोई डिस्प्लेसमेंट होगा क्या, कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है अगर बॉडी यहाँ पे है तो फोर्स लगाने के बाद बॉडी यहाँ पे आ जानी चाहिए, इसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। यानी कि डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है final position minus initial position, यानी कि उसकी बॉडी की पोजीशन में कुछ ना कुछ क्या होना चाहिए, चेंज होना चाहिए। ऐसे ही अगर मान लो कि इसको हम इधर धकेलना चाहें बीम को, तो इधर भी नहीं जाएगा, क्योंकि इधर से हमको एक हॉरिजॉन्टल रिएक्शन देखने को मिलेगी, तो इधर भी रेजिस्टेंस मिलेगा, रेजिस्टेंस आएगा तो रिएक्शन, तो यहाँ पे भी कोई भी वहाँ पर डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। वैसे ही अगर आप इसको इधर रोटेट करना चाहोगे तो इधर भी रोटेट नहीं करेगा, क्योंकि इधर से हमको रेजिस्टिंग मोमेंट लगेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, ये हमारे पास रेजिस्टिंग मोमेंट होता है जिसको हम एम आर कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास क्या है, इधर से मूवमेंट आएगा और इधर से हमारे पास एम आर रजिस्टिंग मोमेंट आएगा। अब इसको हम सर डेली लाइफ में कहाँ पर देखते हैं अपना, तो देखो इसको हम इस तरीके से देखते हैं। अगर सपोज इधर एक वॉल है और इधर भी एक वॉल है, तो ये हमारे पास कोई भी एक बीम मेंबर था, ठीक है, I section था, तो इस I section को हमने क्या करा, इधर देखो बोल्ट लगा कर। तो कई बार क्या होता है, अगर आपने ये इस तरीके से है और आपने यहाँ पे एक बोल्ट लगाया है, तो एक बोल्ट की वजह से क्या होगा, यहाँ पे फोर्स लगाओगे तो ये रोटेट कर जाएगा। तो आप क्या करते हो, यहाँ पे इस तरीके से ना करके यहाँ पे वेल्डिंग कर देते हो। तो जब आप यहाँ पे वेल्डिंग कर देते हो तो ये आपका जॉइंट जो होता है वो फिक्स जॉइंट की तरह बिहेव करता है। यहाँ पे बोल्ट आप नहीं लगाते हो तो ये आप लोगों का फिक्स जॉइंट की तरह बिहेव करता है। या फिर आप एक काम कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है वेल्डिंग करना, आप एक काम करो वहाँ पे आप एक से ज़्यादा बोल्टिंग कर दो, ठीक है। तो ज़्यादा बोल्ट अगर आप लगा दोगे तो अब भी आप लोग का जॉइंट क्या है, किसकी तरह बिहेव करेगा, फिक्स जॉइंट की तरह। तो या तो आप वेल्ड कर दो या मोर देन आप लोग क्या करो वहाँ पे वन बोल्ट वहाँ पे टू बोल्ट वहाँ पे लगा दो, तो वो आपका जॉइंट जो होगा वो किसकी तरह बिहेव करेगा, फिक्स्ड सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा। तो यहाँ पे अगर आप इसको नोटिस कर पा रहे हो तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे वॉल के साथ ही क्या है, इस मेंबर पे यहाँ पे बोल्टिंग की हुई है, यहाँ पे बोल्ट लगाए हुए हैं और बोल्ट भी मोर देन यहाँ पे देखोगे तो बहुत सारे बोल्ट लगे हुए हैं यार, ठीक है। तो ये आप लोग के पास है। तो यहाँ पे देखो मैंने इसको यहाँ पे भी दिखाया, अगर आप वेल्डिंग करना चाहो तो इस तरीके से वेल्डिंग भी कर सकते हो। ये आप लोग का सपोज कॉलम था, ये बीम था, तो यहाँ पे आपने इस पर वेल्ड कर दिया। तो इसकी वजह से होगा कि अगर आप इस टाइप फोर्स लगाओगे तो यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन देखने को मिलेगी, रेजिस्टेंस। और यहाँ पे अगर आपका कोई लोड लगा हुआ था पी यहाँ से सेंटर से ई डिस्टेंस पर, तो यहाँ पे एक मोमेंट भी आएगा जो कि आप लोग का पी ई होगा। लेकिन पी मोमेंट को इधर से हमारा रेजिस्टिंग मोमेंट क्या कर लेगा, उसको रेजिस्ट कर लेगा, इसको इधर भी नहीं जाने देगा। और वर्टिकल लोड जो रहेगा पी, वो इधर से इसको वर्टिकल रिएक्शन जो है हमारी वो बैलेंस कर लेगी, सही है नहीं। तो इस तरीके से हमारे पास ये बैलेंस रहेगा, फिक्स जॉइंट रहेगा या फिक्स सपोर्ट हमारी रहेगी। उसके बाद आता है हमारे पास हिंज सपोर्ट। तो हिंज सपोर्ट क्या होती है, कुछ इस तरीके की हमारे पास, इसको हम बुक्स में अपना या फिर हम क्वेश्चंस में हिंज सपोर्ट को इस तरीके से अपना रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो हमारे पास हिंज सपोर्ट होती है, अगर ये क्या करती है, अगर कोई भी लोड इस मेंबर पे आएगा, इस बीम पर आएगा, तो उसको ये नीचे नहीं जाने देगी, ठीक है। और इधर जाने की बात करें तो इधर भी नहीं जाने देगी, यानी यहाँ पे वर्टिकल में भी हमको रिएक्शन देखने को मिलेगी और हॉरिजॉन्टल में भी रिएक्शन देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पे ये हिंज होती है, तो इसका मतलब ये होता है कि अगर आप यहाँ पे लोड लगाओगे तो ये इसके अबाउट इसको इस तरीके से रोटेट ज़रूर कर देगी, थीटा डिग्री के एंगल पर रोटेट कर देगी। मतलब यहाँ पे रेजिस्टेंस जो मिलेगा मूवमेंट का वो नहीं मिलने का है। अगर आप इसको इधर घुमाओगे तो ये घूम जाएगा इस तरीके से, तो यहाँ पे कोई भी मोमेंट का रेजिस्टेंस नहीं मिलेगा। तो यानी कि मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होगा यहाँ पे, जीरो होगा हमारे पास। मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होगा, जीरो। और वर्टिकल रिएक्शन हमारे पास क्या आ जाएगी, वी आ जाएगी, और हॉरिजॉन्टल रिएक्शन हमारे पास क्या आ जाएगी, एच आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मेंबर हमारा क्या कर जाएगा, रोटेट कर जाएगा, और रजिस्टिंग मोमेंट क्या होगा, जीरो। इसको हम कहाँ पे देखते हैं अपना डेली लाइफ में, देखो तो हावड़ा ब्रिज अगर आपने देखा हो सिडनी का, तो वहाँ पे है क्या, इस तरीके से हमारे पास हिंज सपोर्ट है। ये क्या हिंज सपोर्ट है हमारे पास। क्या ये मेंबर इस तरीके से इधर चला जाएगा, नहीं जाने का। क्या ये मेंबर इस तरीके से इधर चला जाएगा, नहीं जाने का। तो यहाँ पे देखो दो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में आप लोगों को क्या है वहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। लेकिन हाँ, अगर ये जो जहाँ पे भी इधर फिक्स होगा, जहाँ पर भी ये मेंबर इस तरीके से फिक्स होगा, अगर उसको यहाँ से हटा दिया जाए तो इस पॉइंट के अबाउट ये रोटेट ज़रूर कर जाएगा, इस पॉइंट के अबाउट ये रोटेट ज़रूर कर जाएगा। तो यही तो आप लोग की होती है हिंज सपोर्ट, जहाँ पर वर्टिकल में रेजिस्टेंस मिले, हॉरिजॉन्टल में रेजिस्टेंस मिले, लेकिन जो रजिस्टिंग मोमेंट है वो जीरो होना चाहिए, सही है कि नहीं। तो रजिस्टिंग मोमेंट क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ रजिस्टिंग मोमेंट, मैं बार बार रजिस्टिंग मोमेंट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो आप लोगों का वहाँ पे अप्लाइड मूवमेंट हो सकता है, जो आपकी हिंज सपोर्ट है, हिंज सपोर्ट पर अगर आप बाहर से कोई मूवमेंट लगाना चाह रहे हो अपनी तरफ से तो मूवमेंट लगा सकते हो, लेकिन ये सपोर्ट रेजिस्ट नहीं करेगी। जो रेजिस्टिंग मूवमेंट होता है वो जीरो होता है, इसलिए हम हिंज सपोर्ट पर अपनी दो रिएक्शन काउंट करके चलते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिक्स्ड सपोर्ट पर हम कितनी रिएक्शन काउंट करके चलते हैं, अपनी थ्री रिएक्शन काउंट करके चलते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। जैसे कि इसको यहाँ पे भी देखिए इस तरीके से हम समझ सकते हैं। जैसे अभी हमने पीछे समझा था, यहाँ पे हमने वेल्डिंग किया हुआ था, तो अब हमने वेल्डिंग ना करके यहाँ पे अपना एक पिन जॉइंट दे दिया, ठीक है। एक सिंगल रिविट हमने यहाँ पे लगा दिया, सिंगल वोल्ट हमने लगा दिया, और ये हमारे पास कॉलम था, ये हमारे पास बीम था। तो जो आपने यहाँ पे सिंगल रिविट वगैरह लगाया, जब आप यहाँ पे एक पी अमाउंट का लोड लगाओगे तो ये मेंबर आप लोगों का कुछ इस तरीके से डिफ्लेक्ट हो जाएगा, इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप लोग का ये मेंबर ऐसे लोड लगाओगे तो ये कहीं नहीं भागेगा, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आ जाएगी। इसको नीचे लेके आना चाहोगे पूरे के पूरे मेंबर को तो नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे वर्टिकल रिएक्शन आ जाएगी। लेकिन ये मेंबर आप लोग का इस पॉइंट के अबाउट रोटेट जरूर कर सकता है। क्यों? क्योंकि हिंज सपोर्ट कोई भी मूवमेंट रजिस्ट नहीं करती है। जब हिंज सपोर्ट कोई भी मूवमेंट रजिस्ट नहीं करती है तो यहाँ पे जो रजिस्टिंग मूवमेंट हो जाएगा हमारा वो क्या हो जाएगा, जीरो। तो याद रखना हिंज सपोर्ट पर हमेशा हमारी कितनी रिएक्शन आती है, तो टू रिएक्शन आती है। कौन कौन सी? हॉरिजॉन्टल रिएक्शन और वर्टिकल रिएक्शन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आते हैं हम अपना रोलर सपोर्ट पर। रोलर सपोर्ट क्या होती है हमारे पास? तो देखिए रोलर सपोर्ट की अगर हम बात करें तो हम लोग यहाँ पे देखिए ये हमारे पास रोलर सपोर्ट इसको हम बोलते हैं, इस तरीके से इसको रिप्रेजेंट करते हैं और इस तरीके से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये आपकी जो रोलर सपोर्ट होती है, अगर आप इस मेंबर पे इस साइड फोर्स लगाओगे तो ये आप लोग का पूरा आगे की तरफ आ जाएगा, क्योंकि रोलर है। रोलर सपोर्ट आपने बताऊँ कहाँ देखी होगी, जो कूलर वगैरह होते हैं, कूलर कूलर होते हैं, जो कूलर होता है बड़ा सा, इस तरीके कूलर होता है, यहाँ पे मोटर लगी हुई होती है, तो यहाँ पे देखा होगा आपने रोलर्स लगे हुए होते हैं। तो जिस डायरेक्शन में आप उसको धक्का मारते हो वो उस डायरेक्शन में चला जाता है, है कि नहीं रोलर? तो रोलर क्या आप लोग का हॉरिजॉन्टल फोर्स थोड़ी ना रजिस्ट करता है। अगर आप इस डायरेक्शन में फोर्स लगाओगे तो पूरा मेंबर उठ करके ये आगे आ जाएगा। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो हमारा रजिस्टिंग फोर्स होता है वो क्या होता है, जीरो। तो यानी कि हॉरिजॉन्टल रिएक्शन भी उस पर नहीं आएगी। क्या आप इसको इस पॉइंट के अबाउट अगर इसको आप रोटेट करोगे तो रोटेट हो जाएगा? बिल्कुल सर रोटेट हो जाएगा, क्योंकि इस पॉइंट के अबाउट ये घूम भी जाएगा। अगर आप जो आपका कूलर था उसको एक साइड से एक किनारे से पकड़ के आप नीचे की ओर झुकाना तो वो झुक जाएगा ना, घूम जाएगा ना, तो बिल्कुल वो झुक जाता है आप लोग का, ठीक है। रोलर अगर आप यार रिलेट करना है इन चीज़ों को, ठीक है, ऐसे नहीं एकदम हल्के में ले लो। तो ये देखो ये अगर रोलर था, यहाँ पे भी ये रोलर था, तो आप इसको इस एंड से पकड़े थोड़ा इस साइड झुकाना, तो जब आप इस साइड झुकाओगे तो रोल ये जो आप लोग का कूलर है ना वो झुक जाएगा। कूलर क्या है, झुक जाएगा, मतलब इस पॉइंट के अबाउट ये रोटेट भी कर जाएगा। तो रजिस्टिंग मोमेंट भी क्या होगा, जीरो। लेकिन जब आपका जो कूलर है, जो कूलर है आप उसको ना ऊपर से नीचे की तरफ दबाना, ऊपर से नीचे की तरफ दबाना, तो क्या वो दब जाएगा? नहीं दबेगा, <clears throat> क्योंकि यहाँ पर रोलर सपोर्ट आप लोग की लगी हुई है और ये नीचे से एक रिएक्शन डेवलप करेंगी। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक रिएक्शन डेवलप होती है हमारी, जो कि क्या होती है, वर्टिकल रिएक्शन। तो रोलर पर सिर्फ और सिर्फ एक रिएक्शन आती है जो कि वर्टिकल रिएक्शन आती है। तो यहाँ पे देखो यही सेम चीज़ मैंने यहाँ पे भी बताई हुई। अब यहाँ पे आप इसको देखो, ये तो आप अगर कभी साइट पे गए हो तो आपने देखा होगा ये क्रेन को आपने देखा होगा जो वहाँ पे मटेरियल को उठाती है और अलग-अलग जो फ्लोर्स होते हैं बिल्डिंग के वहाँ पे पहुँचाती है। तो इस चीज़ को आप देखो, इस चीज़ को यहाँ पे रोलर सपोर्ट है। तो ये जो रोलर सपोर्ट है आप लोग की, तो आपने देखा होगा ये आप लोग की ऐसे भी जा सकती है, ये आप लोग की ऐसे भी जा सकती है। तो देखो यहाँ पे इस तरीके से भी आप लोग की जा सकती है, आगे या पीछे इस तरीके से। तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आप लोग क्या जीरो। लेकिन क्या यहाँ पे जो लोड टंगा हुआ होता है उसकी वजह से इन ऊपर नीचे मतलब गिर जाता है क्या? नहीं ना। तो यहाँ पे एक हमको क्या है, अपने हिसाब से अगर हम इसको नीचे लेके आना होता है तो हम यहाँ से इसको केबल्स को रिलीज़ करते हैं, नीचे आ जाता है। तो यहाँ पे एक हमें रिएक्शन ज़रूर देखने को मिलती है वर्टिकल में। वर्टिकल में क्या है, हमको एक रिएक्शन देखने को मिलती है और ये हमारा मोमेंट भी रजिस्ट नहीं करता है। तो ये जो हमारी सपोर्ट होती है वो कैसी होती है, रोलर सपोर्ट होती है। इस चीज़ को आप समझेंगे, ठीक है। और कहाँ पर देखने को मिलती है सर रोलर सपोर्ट? तो ये देखो हमारे पास ये आप लोग का क्या है, ब्रिज है। तो ब्रिज के एक एंड पर क्या हमने रोलर सपोर्ट लगाई हुई है, अगर आप इसको देख पा रहे हो तो। तो ये आप लोग की आगे पीछे क्या है, मूव कर सकती है। अगर इसके अबाउट रोटेशन आएगा तो ये रोटेशन को रजिस्ट नहीं कर पाएगी, ये कैपेबल नहीं होती है, क्योंकि रजिस्टिंग मोमेंट क्या होता है इसका, जीरो होता है। <clears throat> क्लियर? आई होप आप लोग इन चीज़ों को थोड़ा सा समझ पा रहे होगे। चलिए यहाँ पे देखिए एक और पॉइंट यहाँ पे लिखा, roller support means horizontal movement is allowed. जैसे कि मैंने बोला हॉरिजॉन्टल मूवमेंट अलाउड होगा। And it's not compulsory that roller support as wheel. और इस चीज़ को ध्यान रखना भाई, हाँ ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि रोलर सपोर्ट में व्हील ही लगे हुए हैं। रोलर सपोर्ट आप लोग की इस तरीके की भी हो सकती है। मैं आप लोगों को बना करके दिखाता हूँ, कलर ले लेते हैं, चलो रेड ही ले लेते हैं, ऑरेंज, ठीक है। अगर सपोज हमारे पास क्या है इस तरीके से, कोई ज़रूरी नहीं है कि रोलर सपोर्ट में यहाँ पे अगर हमारे व्हील लगे हुए हैं तो ये व्हील हों, ठीक है। रोलर सपोर्ट हमारी इस तरीके की भी हो सकती है, अगर ये हमारे पास है तो इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से भी हमारी रोलर सपोर्ट होती है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि इट इज़ नॉट कंपलसरी कि रोलर सपोर्ट में हमारे व्हील ही लगे हुए हों, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, एक क्वेश्चन जनरली हमारा बनता है कि सर ये बताइए कि जो हमारा बीम होता है, सिंपली सपोर्टेड बीम होता है, वहाँ पे दोनों एंड पर हिंज सपोर्ट क्यों नहीं होती, एक सपोर्ट हिंज होती है और दूसरी रोलर होती है, ऐसा क्यों होता है? Why simply supported beam has one hinge support and other roller support, ऐसा क्यों होता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हम देखते हैं अपना। तो इस क्वेश्चन को आप देखिए, यहाँ पे जब आप इस चीज़ को नोटिस करोगे तो यहाँ पे अगर सपोज आपने दोनों यहाँ पे हिंज सपोर्ट दे दी, सिंपली सपोर्टेड बीम में दोनों हिंज सपोर्ट दे दी, और ये आप लोग का क्या है, स्टील का बीम बना हुआ, किसका बना हुआ, स्टील का बीम। तो जब आप इस बीम को इधर लेके जाना चाहोगे तो नहीं जाएगा क्योंकि हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आएगी, इधर लेके जाना चाहोगे तो नहीं आएगा, यहाँ पे रेजिस्टेंस मिलेगा, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आएगी। इसको आप नीचे लेके आना चाहोगे तो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे वर्टिकल रिएक्शन आएगी आप लोग की, है कि नहीं। तो आप इस बीम को कहीं भी लेके नहीं जा सकते।
तो यहाँ पे आप लोगों को क्या है कि अगर आप इसका टेम्परेचर बढ़ाओगे तो टेम्परेचर बढ़ाने की वजह से क्या होगा, बीम में बकलिंग होगी, क्योंकि हमको मालूम है जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं मेटल का तो वो क्या करता है, एक्सपेंड करता है। वो क्या करता है, एक्सपेंड। तो ये एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा, फैलने की कोशिश करेगा, लेकिन इधर भी रिएक्शन है और इधर भी रिएक्शन है, तो इसकी वजह से क्या है, हमारा बीम कुछ इस तरीके से क्या कर जाएगा, बकल कर जाएगा, है कि नहीं। कुछ इस तरीके से हमारा बकल कर जाएगा, चाहे ऊपर की तरफ बकल करे या फिर नीचे की तरफ बकल करे, इस तरीके से हमारा बकल कर जाए। तो हम करते क्या हैं, अपना इस एंड पर रोलर सपोर्ट दे देते हैं, ताकि अगर हम टेम्परेचर इसका एक्सटेंड करें, अगर टेम्परेचर बढ़ाएं तो इसमें थोड़ा सा एक्सपेंशन अलाउ हो जाए। तो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से अगर मान लो कि इसमें एक्सपेंशन हुआ तो ये रोलर सपोर्ट क्या होगी, थोड़ी सी आगे की तरफ खिसक जाएगी, थोड़ी सी आगे शिफ्ट हो जाएगी, है कि नहीं। तो इसको हम बोलते हैं, तो here expansion is allow and roller support reduce the buckling. तो ये रोलर सपोर्ट क्या कर देती है, हमारी जो बकलिंग होती है उसकी टेंडेंसी को रिड्यूस कर देती है, जिसकी वजह से हम यहाँ पे एक एंड पे हिंज और दूसरे पर अपनी रोलर सपोर्ट रखते हैं in case of simply supported beam, जिसको हम एस एस बी बोलते हैं। क्लियर। <clears throat> चलिए नेक्स्ट आता है हमारे पास इंटरनल हिंज। इंटरनल हिंज को हम समझते हैं। आई होप आप लोग को यार चीज़ें क्लियर हो रही होंगी और आप इंटरेस्ट लेकर के इन चीज़ों को पढ़ रहे होगे, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि देखो मैं लाइव क्लास तो नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि शेड्यूल थोड़ा ज़्यादा बिजी चल रहा है, तो इस वजह से मैं आप लोग को ऐसे ही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और आप लोग का टाइम भी पूरा यूटिलाइज हो रहा है। ठीक है, जो कंटेंट मैं आप लोग को वन आवर में करा सकता हूँ वो लाइव क्लास में आप लोग को टू आवर में होता है सीधे, तो बहुत ज़्यादा टाइम उसमें लग जाता है। अब आता है इंटरनल हिंज। तो देखो इंटरनल हिंज जो है Structure Analysis में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो इसको समझना। सपोज हमारे पास इधर हिंज सपोर्ट है, इधर भी हिंज सपोर्ट है और यहाँ पे कोई इंटरनल हिंज हमने दे दी। तो इंटरनल हिंज होती क्या है कि अगर आपके पास इस पर बीम आएगा, सॉरी इस बीम के ऊपर लोड आएगा, एक सेकेंड गाइस, तो अगर इसके ऊपर क्या है हमारा लोड आएगा, तो ये लोड आने की वजह से क्या है, ये जो हिंज है आप लोग की यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगी इस तरीके से, ये इस तरीके से आप लोग की शिफ्ट हो सकती है। ठीक है, तो इसमें अगर आप देखोगे तो हिंज में होता क्या आप लोग का, यहाँ पे देखो इस एंगल पे, इस पे भी यहाँ पे रोटेशन है, तो एक डिग्री यहाँ पे आती है फ्रीडम, एक डिग्री यहाँ पे फ्रीडम आती है, और यहाँ पे आप देखोगे तो डिफ्लेक्शन भी यहाँ पे आता है। और इस इंटरनल हिंज की वजह से पता है एक और दिक्कत हो जाती है, ये पूरा अगर यहाँ पे अगर सपोज ये ए पॉइंट है तो ये जो ए डैश पॉइंट होता है वो बिल्कुल ए के नीचे नहीं होता है, थोड़ा सा कहीं ना कहीं शिफ्ट हो जाता है, तो इस पर यहाँ पे हॉरिजॉन्टल भी डिफ्लेक्शन कुछ ना कुछ हमको देखने को मिलता है। तो जब आप आगे जाओगे और Structure Analysis को आगे पढ़ोगे तो वहाँ पे देखोगे इंटरनल हिंज की वजह से फोर डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है, यानी कि ये चार तरीके से डिफ्लेक्ट कर सकती है, समझ रहे हो। अभी अच्छा चलो इसको, इस कॉन्सेप्ट को अभी हम डिस्कस ही नहीं करते, आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, इस चीज़ को। <clears throat> इंटरनल हिंज समझो आप, ठीक है। तो in internal hinge vertical deflection is allowed but simple hinge deflection is zero. अगर हम देखो यहाँ पे बात करें तो ये जो हमारे पास हिंज है, हिंज पे इस पर हॉरिजॉन्टल रिएक्शन भी आएगी, वर्टिकल रिएक्शन भी आएगी, क्लियर, जैसे ही हमारे इस हिंज पर आती है। लेकिन यहाँ पर इस हिंज पे अगर हम बात करें जो सपोर्ट वाली हिंज होती है, यहाँ पे वर्टिकल डिफ्लेक्शन नहीं होता है। वर्टिकल डिफ्लेक्शन का मतलब अगर यहाँ पे लोड लगाओ तो नीचे थोड़ी ना जाएगा, यहाँ पे तो रिएक्शन हमको देखने को मिल रही है। वैसे आप यहाँ पे लोड लगाओ तो ये नीचे थोड़ी ना शिफ्ट हो जाएगा, नीचे थोड़ी ना आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे रिएक्शन हमको मिलेगी। लेकिन जब इस इंटरनल हिंज पे अगर आपने लोड लगाया तो ये आप लोग की ज़रूर डिफ्लेक्ट कर सकती है। तो इंटरनल हिंज और जो हमारी सपोर्ट वाली हिंज होती है उसमें यही डिफरेंस होता है कि हमारी जो इंटरनल हिंज होती है इसमें हमको डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, लेकिन जो सपोर्ट वाली हिंज होती है उसमें कोई भी हमारा वर्टिकल डिफ्लेक्शन जो है वो अलाउ नहीं होता है। वहाँ पे वर्टिकल डिफ्लेक्शन क्या होता है हमारा जीरो होता है। तो जब हम इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो हमारा कुछ इस तरीके का ये फ्री बॉडी डायग्राम बन करके आएगा। इस चीज़ को आप देख सकते हो। तो यहाँ पे वर्टिकल रिएक्शन आएगी तो इसको, और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आएगी, ठीक है। एक सेकेंड, ये थोड़ी सी डायरेक्शन अलग हो जाएगी। अगर ये हमारे पास है, देखो अगर ये हमारे पास क्या वर्टिकल रिएक्शन डाउनवर्ड है तो यहाँ पे ये इधर लेफ्ट की तरफ राइट की तरफ है तो यहाँ पे लेफ्ट की तरफ आएगा रेजिस्टेंस, और ये डाउनवर्ड है तो ये हमारे पास क्या आएगी अपवर्ड। तो मैंने अपवर्ड ही तो लगा रखा था, सही तो लगा रहा था शायद। देखो ये हमारे पास मेंबर था, ये हमारे पास हिंज थी। तो अब जब हम इनका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो ये जो होगी इस पर अगर वर्टिकल डाउनवर्ड अगर है तो इस वाले लेफ्ट वाले पोर्शन पर अपवर्ड होगी, और अगर ये राइट की तरफ है तो ये हमारे पास क्या होगा, लेफ्ट की तरफ होगा। इस तरीके से हमारे पास क्या है इसका फ्री बॉडी डायग्राम ये बन करके आएगा। देखो अपना दिमाग नहीं लगाना, अपना दिमाग लगाओगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। अपना दिमाग जहाँ पे लगाना मैं आप लोग को बताऊँगा। आप लोग को चाहे आपने कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रखा, कोई भी साइन पढ़ रखे हो, साइन कन्वेंशन ऐसे वैसे सब उलट उलट फेर हो जाएगी। सिर्फ आप समझते जाओ चीज़ों को, फिर जो मैं बता रहा हूँ और जो आपने पढ़ रखा फिर उससे सोल्व करके देखना, फिर मैंने जो बताया उससे सोल्व करके देखना, फिर बताना कौन सा आसान लग रहा है, ठीक है। अभी मत लगाना, अभी सिर्फ दिमाग खोल के सिर्फ समझते रहो। तो ये हमारे पास देखो डेली लाइफ में अगर आप इसको देखोगे तो इस तरीके से हमको देखने को मिलती है इंटरनल हिंज। देखो इधर से भी है, इधर से भी, और यहाँ पे ये हमने इसको प्रोवाइड करा हुआ है, ये हमारे पास इंटरनल हिंज है। ये जहाँ पर हमको रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पर इसको हम यूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे पास आता है स्लाइडर। एक और सपोर्ट होती है हमारे पास स्लाइडर। स्लाइडर हमारे पास क्या होता है, शटर और जो स्लाइडर गेट होते हैं उसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल होते हैं। आपने देखा होगा ये हमारे पास शटर गेट होता है ये, तो इसको आप क्या कर सकते हो, ऊपर या नीचे लेके जा सकते हो, ऊपर या नीचे लेके जा सकते हो। ऐसे भी इसको नहीं घुमा सकते हो और इसको बाहर भी नहीं निकाल सकते हो, बाहर भी नहीं निकाल सकते हो, है कि नहीं। तो देखो या फिर ये हमारा स्लाइडिंग गेट है, तो स्लाइडिंग गेट को आप सिर्फ इस तरफ या इस तरफ लेके जा सकते हो, लेकिन क्या तुम इसको ऊपर नीचे ले जा सकते हो, ऊपर नीचे भी नहीं ले जा सकते हो। क्या तुम इसको अंदर बाहर कर सकते हो? जैसे अपना जो डोर होता है सिंपल, जो हमारी बिल्डिंग में लगा हुआ होता है, घर कमरे का जो डोर होता है, उसको आप रोटेट कर सकते हो, है कि नहीं? अंदर या बाहर उसको मतलब इस तरीके से रोटेट कर सकते हो। तो जब उसको आप रोटेट कर सकते हो तो क्या इसको भी रोटेट कर सकते हो? ऐसे रोटेट नहीं कर सकते हो। इसमें केवल एक ही तरीके से आप इसको सिर्फ आगे या इसको पीछे इस तरीके से ले जा सकते हो। तो आप लोग का जो स्लाइडर होता है, स्लाइडर में केवल और केवल आप लोग का इस तरीके से इसमें मूवमेंट अलाउ होगा और इसमें इस तरीके से मूवमेंट होगा। तो इस पर कितनी रिएक्शन आती है? दो, क्योंकि दो तरीके से रजिस्ट करता है। इसको आप इधर लेके जाना चाहो नहीं आएगा तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आ जाएगी हमारी। आप इसको ऐसे घुमाना चाहो तो नहीं घूमेगा, तो वहाँ पे मूवमेंट ऑफ रेजिस्टेंस आ जाता है। तो स्लाइडर पर कितनी यहाँ पे रिएक्शन आती है हमारी? दो रिएक्शन आती हैं। इस चीज़ को आपको समझ के चलना है। तो यहाँ पे भी देखो वर्टिकल यहाँ पर लोड आएगा तो ये नीचे थोड़ी ना डिफ्लेक्ट होए, तो वर्टिकल रिएक्शन आएगी। इसको ऐसे घुमाना चाहो तो नहीं घूमेगा क्योंकि यहाँ पे रजिस्टिंग मूवमेंट आ जाएगा। तो ये मैंने आप लोग को इससे भी समझा दिया। आई होप आप लोग इस चीज़ को रिलेट कर पाए होंगे जो मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके बाद आता है हमारे पास फ्री बॉडी डायग्राम। तो फ्री बॉडी डायग्राम हम अपना समझते हैं एफ बी डी। तो फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है हमारे पास? रिमूव ऑल एक्सटर्नल अटैचमेंट। जो भी हमारे पास क्या होता है, मेंबर होता है, उस पर जितने भी एक्सटर्नल अटैचमेंट होते हैं, सपोर्ट वगैरह, इन सारी चीज़ों को हम रिमूव कर देते हैं और उस पर शो करते हैं रिएक्शन को। जो रिएक्शन होती है उनको शो करते हैं। और रिएक्शन मतलब रेजिस्टेंस, जहाँ पर रेजिस्टेंस आएगा उसी को हम वहाँ पे शो करते हैं। देखिए फ्री बॉडी डायग्राम पढ़ने से पहले मैं आप लोग को एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कर देता हूँ। ये जो हमारा कोर्स चल रहा है इसको नाम दिया हमने वन लाइनर कोर्स। इसको क्या नाम दिया? वन लाइनर प्लस कॉन्सेप्ट हमने इसको दिया है। तो वन लाइनर प्लस कॉन्सेप्ट के नाम से ये हमारा कोर्स चल रहा है, जिसमें आप लोग को साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डिस्कस करूँगा। हमारा एप्लीकेशन है VIP Civil Guru. तो VIP Civil Guru application पर ये जो हमारा कोर्स है आप लोग को मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहाँ से जाकर के आप इसको चेकआउट कर सकते हो। इसका करंट में प्राइस बहुत कम चल रहा है, आप जा कर के देखिए और वहाँ पे इनरोल कर सकते हो। साथ में हमारा एक और कोर्स चल रहा है गुप्ता एंड गुप्ता बुक का कंप्लीट pdf और वीडियो सॉल्यूशन, वहाँ पे कंप्लीट मिलेगा आप लोग को। तो वो थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में चल रहा है। इसका करंट प्राइस बहुत कम चल रहा है, आप जा कर के इसमें इनरोल कर सकते हो। अभी आप लोग के पास मौका है। इसका एक्चुअल प्राइस जो है वो फोर्टीन हंड्रेड नाइन नाइन रुपीज़ है, लेकिन अभी ये बहुत कम में आप लोगों को मिल जाएगा क्योंकि ये हमारा लाइव कोर्स है। अभी इसमें लगभग हमारे एट सब्जेक्ट जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। नाइन सब्जेक्ट हमारा चल रहा है Structure Analysis. टेन जो रहेगा वो हमारा आरसीसी रहेगा, अलेवन जो रहेगा वो हमारा स्टील स्ट्रक्चर रहेगा। ये सब्जेक्ट हमारे होने वाले हैं, अगर आप चाहें तो इनरोल कर सकते हैं। वहाँ पर सारी चीज़ें देखो, जिन लोगों ने कोर्स ले रखा है उनका फीडबैक बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से उनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं। और वो उनके ये इस तरह के कमेंट आते हैं, सर आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया कि इस तरीके का आप कंटेंट दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें। तो मैं आप लोगों को फ्री वीडियो जी यूट्यूब पे इसीलिए प्रोवाइड करा रहा हूँ ताकि आप थोड़ा सा इस चीज़ का फ़ायदा ले सकें। बहुत कम कॉस्ट पर ये आप लोग को अवेलेबल हो जाएगा।
चलिए यहाँ पे फ्री बॉडी डायग्राम हम अपना देख लेते हैं, एफ बी डी जिसको हम बोलते हैं। जैसे कि मैंने आप लोग को बोला जितने भी एक्सटर्नल अटैचमेंट होंगे उन सबको हम वहाँ पर रिमूव कर देंगे और जो रिएक्शन होंगी उनको हम शो कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास, ये हमारे पास क्या था, एक सिंपली सपोर्टेड बीम था। तो हिंज पे कितनी रिएक्शन आती है, दो, दोनों रिएक्शन रिप्रेजेंट करती है। रोलर पे कितनी आती है, एक रिएक्शन आती है। ये हमारे पास हिंज था, यहाँ पे भी दो रिएक्शन आएंगी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, और यहाँ पे भी दो रिएक्शन हॉरिजॉन्टल वर्टिकल। ये फिक्स्ड सपोर्ट है तो यहाँ पे भी थ्री रिएक्शन आएंगी और यहाँ पे भी थ्री रिएक्शन हमारी आएंगी, सही है कि नहीं। यहाँ पे हमारे पास फिक्स्ड था तो इधर थ्री रिएक्शन आएंगी, ये रोलर था तो यहाँ पे वन रिएक्शन आएगी। और इसको हम क्या बोलते हैं, propped beam, propped, propped cantilever beam हम इसको अपना बोल देते हैं। यहाँ पे देखो वन फिक्स्ड है, टू रोलर सपोर्ट है, थ्री रिएक्शन यहाँ पे आएंगी, एक रिएक्शन यहाँ पे आएगी, एक यहाँ पे आएगी, ठीक है नहीं, रोलर पे। उसके बाद देखिए ये हमारे पास क्या है, एक फ्रेम है, तो फ्रेम में यहाँ पे फिक्स्ड है, यहाँ पे फिक्स्ड है, तो थ्री रिएक्शन यहाँ पे आएंगी और थ्री रिएक्शन यहाँ पे आएंगी। लेकिन अगर आप इस फ्रेम को, इन जॉइंट्स को भी अलग करना चाहो, ये भी तो जॉइंट ही है ना, तो इन जॉइंट को अगर आप अलग करना चाहोगे तो याद रखना यहाँ पे भी आप लोग की रिएक्शन आएंगी। ये देखो यहाँ पे आप लोग की, अगर सपोज यहाँ पे आप लोग की वर्टिकल रिएक्शन आ रही थी नीचे, तो इसको रजिस्ट करने के लिए ऊपर से एक रिएक्शन लगेगी, इधर से हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आ रही थी तो इसको रजिस्ट करने के लिए इधर से एक रिएक्शन लगेगी। अगर ये इधर को लग रही है तो इसको बैलेंस करने के लिए इधर से एक रिएक्शन लगेगी, और अगर ये डाउनवर्ड था तो इसको बैलेंस करने के लिए अपवर्ड एक रिएक्शन लगेगी, और अगर ये अपवर्ड है तो इसको बैलेंस करने के लिए डाउनवर्ड लगेगी, और अगर ये लेफ्ट में जा रहा है तो इसको बैलेंस करने के लिए राइट में लगेगी, राइट में एक रिएक्शन लगेगी, ठीक है। और अगर ये राइट में है तो इसको बैलेंस करने के लिए लेफ्ट में एक रिएक्शन लगेगी, और ये डाउनवर्ड है तो इसको बैलेंस करने के लिए अपवर्ड एक रिएक्शन लगेगी, और अगर ये लेफ्ट में है तो इसको बैलेंस करने के लिए राइट में एक रिएक्शन लगेगी, सही है कि नहीं। और अगर ये अपवर्ड है तो इसको बैलेंस करने के लिए डाउनवर्ड एक रिएक्शन लगेगी, और इधर से हमारा मोमेंट आएगा तो इसको बैलेंस करने के लिए इधर से भी एक मोमेंट, और इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे एक मोमेंट, इसको बैलेंस करने के लिए इधर एक मोमेंट, इसको बैलेंस करने के लिए इधर एक मोमेंट, और इसको बैलेंस करने के लिए इधर एक मोमेंट। तो यहाँ पे इस चीज़ को भी आप समझना, मोमेंट भी आप लोग का आ सकता है। तो एक जॉइंट पर यहाँ पर आप लोगों को कितनी रिएक्शन देखने को मिल रही है, थ्री रिएक्शन फ्रेम में। ये चीज़ जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, एक एक चीज़ ये यूज होगी फ्रेम में, एक जॉइंट पर कितनी रिएक्शन देखने को मिल रही, तो थ्री रिएक्शन हमको देखने को मिल रही हैं, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान रखना, अगर मोमेंट होगा एक्सटर्नल तो यहाँ पे भी मोमेंट आएगा उसको रजिस्ट करने के लिए, इस तरीके से, क्लियर। चलिए <clears throat> उसके बाद हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ लोडिंग की। टाइप ऑफ लोडिंग हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आता है पॉइंट लोड। तो हम डेली लाइफ में देखो, हम अपना बुक में, नोटबुक में तो इस तरीके से देख लेते हैं कि पॉइंट लोड है, लेकिन इसको डेली लाइफ में कहाँ देखें, तो डेली लाइफ में जो हमारा कॉलम होता है किसी भी बीम के ऊपर, वो हमारा पॉइंट लोड का काम करता है। तो जो पॉइंट लोड होता है हमारा, जैसे कि कॉलम होता है किसी बीम के ऊपर, तो वो किसका काम करता है हमारा, वो काम करता है पॉइंट लोड का, ठीक है। साथ में अगर हम बात करें यूडीएल की, तो यूडीएल होता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। तो अगर कोई बीम है तो उसके ऊपर जो वॉल बनी हुई होती है, दीवार बनी हुई होती है, वो किसका काम करती है, यूडीएल लोड का काम करती है। और यूवीएल लोड कहाँ पे देखने को मिलता है, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड। तो जो रैंप वगैरह अगर आपने देखी हो, रैंप अगर आपने कभी शॉपिंग मॉल वगैरह आप गए हो तो उसमें क्या होता है, अंडरग्राउंड फ्लोर होता है। तो अंडरग्राउंड जो होता है आप लोग का, उसमें अंदर जाने के लिए पार्किंग होती है और पार्किंग वगैरह में वहाँ पर आपने देखा हो रैंप बनी हुई होती है। इस तरीके से आप अंदर जाते हो बाइक कार लेकर के अपनी, तो वहाँ पर रैंप जो होती है वो आप लोग का यूवीएल का, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड का एक अच्छा एग्जाम्पल होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद आता है हमारे पास मेथड ऑफ Structure Analysis. ये हम अपना नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे अपना मेथड ऑफ Structure Analysis से। यहाँ से आप लोग को मालूम पड़ेगा कि दो मेथड जो होते हैं हमारे पास, फोर्स मेथड और डिस्प्लेसमेंट मेथड। तो इन फोर्स मेथड को हम कब यूज करेंगे, डिस्प्लेसमेंट मेथड को कब यूज करेंगे। तो फोर्स मेथड और डिस्प्लेसमेंट मेथड को यूज करने का जो हमारा तरीका होता है वो डी एस और डी के होता है। अब सर ये डी एस और डी के क्या होता है, तो ये हमारे पास होता है इनडिटर्मिनेसी, डिटर्मिनेसी और इनडिटर्मिनेसी। तो हमारे पास डिटर्मिनेसी एंड इनडिटर्मिनेसी हम समझेंगे कि कितने तरीके की होती है, स्टेटिक और हमारे पास काइनेमेटिक्स होती है, कंपेयर कंपेटेबिलिटी हम इक्वेशन पढ़ेंगे, कैसे हम स्टेटिक कैसे हम कैलकुलेट करेंगे हमारी जो डिटर्मिनेसी होती है, एक्सटर्नल इनडिटर्मिनेसी और इंटरनल इनडिटर्मिनेसी, उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तीनों केस हम पढ़ेंगे, बीम का भी, फ्रेम का भी, ट्रस का भी, कैसे स्टेटिक वाली कैलकुलेट करेंगे, काइनेमेटिक, फिर हम एक्सटर्नल वाली कैसे कैलकुलेट करेंगे, इंटरनल वाली कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो इसका मैं ऐसी अल्टीमेट ट्रिक आप लोग को दूंगा कि आप लोग का कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप घड़ी से टाइम लगा लेना, तीस सेकंड से पहले ना सॉल्व हो जाए तो बता देना, ठीक है। तीस सेकंड तो बहुत ज़्यादा मैंने आप लोग को बता दिए। ऐसी ट्रिक दूंगा, चाहे वो एक्सटर्नल हो, चाहे वो इंटरनल हो, चाहे वो काइनेमेटिक हो, तीस सेकंड में, चाहे बीम हो, फ्रेम हो, ट्रस हो, ये भी मैं आप लोग को बता रहा हूँ, तीस सेकंड में किसी के भी आप लोग इनडिटर्मिनेसी कैलकुलेट कर सकते हो, चाहे वो एक्सटर्नल हो, इंटरनल हो, टोटल हो, काइनेमेटिक हो, कोई सी भी हो, ठीक है। बहुत बेहतरीन ट्रिक मैं आप लोग को देने वाला हूँ। अगर आप लोग को कोर्स से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो eight zero double seven two eight three five three eight हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमसे कॉल करके भी वहाँ पे इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो ये हमारा जो कोर्स आप लोगों को चल रहा है, जो VIP Civil Guru application है, जिसका लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जा करके आप इसको देख सकते हो। साथ में अगर हम बात करें तो देखो इस कोर्स का चलो मैं प्राइस भी आप लोगों को बता देता हूँ। अभी जो चल रहा है वो सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन चल रहा है, लेकिन जल्दी ये प्राइस आप लोग का नाइन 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 में कन्वर्ट होने वाला है। तो आप लोग अगर चाहो तो इसको यहाँ पे इनरोल कर सकते हो। सारे टेक्निकल सब्जेक्ट यहाँ पे मिलेंगे, जो पिछले लेक्चर्स हो चुके हैं वो भी आप लोग को मिलेंगे, वीडियोज़ भी मिलेंगी, pdf भी मिलेंगी, सारी चीज़ें आप लोग को मिलेंगी। साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी आप लोग को दिखाऊंगा। देखो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो मैं आप लोग के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ये देखो, ये सब के सब क्या है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। जो ई एस सी, गेट और ssc je के क्वेश्चन है वो सब मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ये देखो कितने क्वेश्चन आप लोगों के साथ यहाँ पे मैं करने वाला हूँ। और ऐसा नहीं सिर्फ टू डी के लिए, थ्री डी के लिए भी आप लोग को ट्रिक बताऊंगा, सिर्फ टू डी के लिए नहीं, सिर्फ थ्री डी के लिए भी यहाँ पे ट्रिक बताऊंगा। तो बहुत अच्छे से ये मैं आप लोग को कराने वाला हूँ। तो अगर आप कोर्स में इनरोल होना चाह रहे हो तो आप ज्वाइन कर सकते हैं यार। यहाँ पे जो आप लोग मिलेगा, एकदम एक नंबर कंटेंट मिलेगा, कोई भी डाउट किसी भी तरीका सारी चीज़ें वहाँ पे मिलेंगी। डाउट अगर होता है तो चैट ऑप्शन भी मिलेगा, आप फोटो खींच के अपना वहाँ पे भेज सकते हो, सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी। तो सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ मुझे नहीं लगता यार इससे ज़्यादा फ़ीस तो हमारी टेन ट्वेल्व ट्यूशन की फ़ीस होती थी। तो अगर आप चाहो तो वहाँ पे जा कर के इसको ज्वाइन कर सकते हो, सारी चीज़ें आप लोग वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी। तो thank you so much guys for watching this video.